ओम सिरी गनेश आइनमा दोस्तो एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 15 अप्रेल शुक्रवार की रासी फल्क के बारे में कि यह दिन में स्रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत पर पूर्ण जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाए भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मीरी आप लोगस रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नहीं नहीं वीडियो पहुंस सके चली दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा मेस रासी वालों के लिए सुक्रवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तों आज आपके उच्च इस्तर के अधिकारी से संबंध बहतर होने से अच्छी पोजिशन प्राप्त होनी की संभवना बन सकती है अच्छा धनलाब प्राप्त होनी की भी आज संभवना बन सकती है यदि आप कोई कार्रे करते हैं तो आपको अच्छी सफलता प्राप्त हो सकती है दोस्तों साती सात आपको आज कुछ नए अवसरों की प्राप्ती होगी और उन अवसरों को अपने पक्ष में मोडने के लिए आपके पास पूरी उरजा और सेंस सकती भी होगी आप आज जिस भी किसी काम में हाथ डालेंगे उसमें आपको सफलता मिलेगी और सुचार रूप से आज आपके सभी कार्रे आसानी से बनते चले जाएंगे जिस से आपकी आर्थिक इस्तितियां भेतर होने की संभवना पाई जाती है आज आर्थिक लाब के लिए किया गया प्रियास सफल हो सकता है साथी साथ आप अपने ग्यान को बढ़ाने और लोगों से अपने विचार बाटने में भी आप दिल चस्पी रखेंगे आप दूसरों की जवड़तों को ध्यान में रखते हुए सामानने से अधिक विचार सील होंगे परीजनों से मदद पाने की आपकी इक्छा आपको सयोग पाने के लिए प्रेरित करेगी दोस्तों आज भविच्से के लिए योजनाएं आप बना सकते हैं जो आगे चलकर आपके लिए काफी सुब फल दायक रहेंगी सत्ता से जोड़े लोगों के साथ अच्छे संबंद बन सकते हैं धार्मिक और अध्यात्मिक कारों में रूची बढ़ेगी कारोबार में अच्छा मुनाफ़ा आप कमा सकते हैं दिया हुआ धन आज आपको वापस मिल सकता है सोच समझ कर काम करें अनुवबी लोगों की सला आज जरूर लें आपके लिए फायदेबंद रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं जब के लिए क्या नेगेटिव रह सकता है दोस्तो आज गाड़ी और घर की प्राप्ती के लिए किया गया प्रियास में बादाएं उत्पन हो सकती हैं यदि आप नौकरी करते हैं तो केरियर को लेकर उतार चड़ाव की इस्तितिया आज आपको देखने को मिल सकती हैं परन्तु परियास करने से अच्छा लाब प्राप्त होने की भी संभावना आज पाई जाती हैं दोस्तो साती सात आपको अपने परिवारिक शुकों में आज कुछ कमी देखने को तो मिलेगी ही साती सात इन सभी समस्याओं के कारण आपका मानसिक तनाव भी बढ़ सकता है जिसका विपरीत असर आपकी सेयत पर पड़ेगा आज सत्रू अंद्रूनी समस्या भी हो सकता है किसी तरह का कोई विवाद चल रहा है तो सावधान रहने की आज आवा सकता है यदि किसी तरह का कोई कोट मुकदमा या प्रॉपर्टी से संबंदित कोई विवाद है तो ज़्यादा प्रियास ना करें अन्यता इस्तितियां विप्रीत दिसा में हो सकती हैं दोस्तो साथ साथ चिंता या तनाव से आप बचें इस समय ऐसी कोई घटना होगी जिन से निवट पाना आपके लिए मुश्किल हो सकता है अपनी हर गलती से कुछ सीखें और अगली बार उसे धोराने से बचें समय प्रवंदक की जगा प्रात्मिक्ता प्रवंदक बनें कोई अपॉइंटमेंट या अन्य कैई महतपूर्ण चीजे के भूलने की भी आज समभवना बन सकती है दोस्तो बेवजा के डर को मन से निकालें और परिश्रम से कारने में जुटें नकारात्मक विचारों से बचें अन्य था परिवार में कलह होने की समभवना रहेगी अधिक परिश्रम से शाररिक और मानसिक रूप से ठकान का अनुबब आज आप करेंगे इसका असर रिस्तो पर पड़ सकता है थोड़ा साफधान रहें दोस्तो बात कर लेते हैं जब की लव लाइफ कैसी रहनी वाली हैं दोस्तो आज के दिन आप लोग अपने प्रेम जीवन का प परंतु यह काम आपको जल्द ही कर लेना चाहिए प्रेमी प्रेमिका के आपसी संबंद आज मदुर होने की संभवना पाई जाती हैं सातिसास दोस्तो प्यार महबत के मामले में दवाब बनाने की कोशिस ना करें यदि इस समय आप दोनों के बीच किसी तरह का विवाद है तो उसे सुल जाने की कोशिस करें यदि नई रिलेशनसिप है तो उसमें कोई भी जल्दबाजी में फैसला ना करें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवसाइक केरियर कैसर रहने वाला है दोस्तो आज वैवसाइक गति विद्यों में परिसानिया आ सकती हैं लेकिन कटिन परिश्रम से क्यारों में सफलता मिलेगी और धनलाब की काफी अच्छी इस्तिती रहेगी करे छेत्र में काम के अधिक्ता रहने से शारारिक और मांसिक रूप से ठकान का अनुभव आज आप कर सकते हैं कोट का चैरी से संबंदित आपको कोई अच्छी खुसकबरी आज प्राप्त हो सकती है विद्यार्तियों के लिए समय अच्छा है नौकरी करने वाले जातकों क के लिए समय आज का काफी मिला जुला रहेगा जिहां दोस्तों आज का समय आपकी आर्थिक इस्तिती को मजबूत बनाने में काफी महतपूर सावित होगा और आप परिवारिक संपत्ती प्राप्त कर पाने में भी आज सफल हो सकते हैं जिससे आपको काफी खुसी का बनी हुई रहेगी आपको ये सुनिश्चित करना होगा कि आपको अपने स्वास्त में लापरवाई नहीं करनी आज आपको अपनी सेहत के मामलों में मिले जुले परिणाम देखने को मिलने वाले रहेंगे दोस्तों मद्यहान के बाद आज आपका स्वास्त बिगड सकता है वहां चलाते समय शावधानी बरते दोस्तो अपने भोजन सामगरी पर आप विशेश रूप से ध्यान दें और समय निकाल कर अपने लिए प्रते दिन नियमित रूप से एक्सरसाइज करें ताकि आप श्वैम को चुस्त दुरुस्त बनाए रख पाने में सफल हो इसने दोस्तो अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वास्त रहें दोस्तो बात जल लेते हैं आज आपके लिए विशेश रुपाय क्या हैं दोस्तो आज आप इश्णान आदी से निरवत रहोने के बाद माता लक्षमी का दक्षणा वर्ती संख में जल भरकर अभिषेक करें और साथ ही साथ अपनी मनों काम नहें मांगें या दोस्तो ऐसा करने मात्र से ही मा लक्षमी बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगी जो भी आपके जीवन में परिशानिया चल लही हैं समस्त परेशानियों कांत करेंगी और आपके घर में धन्शुक संपत्ती का वास होगा मालक्षमी आपके घर में वास करेंगी जा दोस्तों आप इसे प्रकारिश उपाय को अवश्य करें आपको अवश्य ही विसेश लाब प्राप्त होगा दोस्तो मालक्षमी का सिर्वाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट्स वोक्ष में जै मालक्षमी अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद